और अगली खबर आपको दे देते हैं, जहाँ देश में सियासत की आज दो बड़ी खबरें सामने आई हैं। दोनों खबरें बीजेपी कांग्रेस के दिग्विजय दिग्गज पीएम नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी से जुड़ी हैं। सुप्रीम कोर्ट में राहुल गांधी ने चौकीदार चोर के बयान पर बिना शर्त माफी मांगी है। वहीं आचार संहिता उल्लंघन के मामले में घिरे प्रधानमंत्री मोदी को चुनाव आयोग ने लगातार आठवीं बार क्लीन चिट दी है। चौकीदार चोर है के बयान को लेकर राहुल ने तीसरी बार अपना हलफनामा दायर किया है। इससे पहले राहुल गांधी ने दो बार हलफनामे में केवल खेद जताया था, लेकिन इस बार कोर्ट से बिना शर्त मा, माफी मांगते हुए मामले को खत्म करने की गुहार लगाई है। वहीं कांग्रेस ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को भ्रष्टाचारी नंबर वन कहने पर आयोग से पीएम मोदी की शिकायत की थी। आयोग ने इस बयान को आचार संहिता का उल्लंघन नहीं माना। 23 अप्रैल को अहमदाबाद में मोदी के रोड शो और 9 अप्रैल को चित्रदुर्ग में बालाकोट एयर स्ट्राइक के जिक्र को भी क्लीन चिट मिल चुकी है। कांग्रेस अब तक पीएम मोदी और अमित शाह के खिलाफ नौ शिकायतें कर चुकी है।